Welcome to new lesson. कल के लेसन में आपने सीखा था अबाउट कीवर्ड्स। हमने देखा था कि कैसे आप कीवर्ड्स सेलेक्ट कर सकते हो। पूरी हमने एक फाइल बनाई थी कीवर्ड्स की यूजिंग google सर्च और google कीवर्ड प्लानर, राइट। आज के लेसन में मैं आपको बताऊंगा अबाउट टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स। ठीक है, google में कीवर्ड्स जो हैं वो google ने चार टाइप्स में बांट रखा है कीवर्ड्स। नंबर वन, और इन्हें google कहता है मैच टाइप्स। ठीक है, ये जो कीवर्ड्स हैं इन्हें google क्या कहता है, मैच टाइप्स। तो google ने चार पार्ट्स में कीवर्ड्स को बांटा हुआ है या चार टाइप्स में कीवर्ड को बांटा हुआ है। Number one is broad match, number two is broad match modifier, number three phrase match and number four exact match. Okay, चार टाइप्स में google ने बांटा हुआ है। Number one broad match, number two broad match modifier, number three phrase match and number four exact match. ठीक है, ये बेसिकली चार तरीके हैं कीवर्ड्स लिखने के और हर तरीके का अपना अलग मतलब है। तो सपोज करो पहला जो कीवर्ड टाइप है वो है ब्रॉड मैच। अब ब्रॉड मैच क्या होता है, ये है डिफॉल्ट टाइप। तो सपोज करो आपका कीवर्ड है आईआईटी कोचिंग, ये आपका कीवर्ड है। आप गूगल एड बनाने गए और वहां पे आपने कीवर्ड लिख दिया IIT coaching, as it is, ऐसे ही लिख दिया आपने। इसका मतलब है ये कौन सा कीवर्ड है, ब्रॉड मैच। ठीक है जी, कौन सा कीवर्ड है, ब्रॉड मैच। अब देखो ब्रॉड मैच कीवर्ड है ना जो बहुत ही खतरनाक किस्म का कीवर्ड है। अगर आप जस्ट ऐसे आईआईटी कोचिंग अपना कीवर्ड रखते हो तो google इसे कैसे इंटरप्रेट करता है, तो google इसे ऐसे इंटरप्रेट करता है कि google आपकी एड आईआईटी या कोचिंग इनसे रिलेटेड किसी भी चीज पे दिखा सकता है, इनके सिनोनिम्स पे दिखा सकता है, इनसे रिलेटेड google को कोई भी चीज लग रही होगी ना उस पे आपकी एड दिखा देगा। फॉर एग्जाम्पल आपका एक कीवर्ड क्या है, आईआईटी कोचिंग। अब अगर कोई सर्च मारेगा ना जस्ट कोचिंग, जस्ट कोचिंग, तभी भी आपकी ऐड आ जाएगी। अब अगर कोई सर्च मारे लाइफ कोच, वहां भी आपकी ऐड आ जाएगी। अब अगर कोई सर्च मारे जस्ट आईआईटी, वहां भी सर्च आपकी ऐड आ जाएगी। अभी अगर कोई सर्च मारे इंजीनियरिंग, वहां भी आपकी ऐड आ जाएगी। तो अब ये लगा लो कि आपकी ऐड बहुत ही सारे कीवर्ड्स पे आ जाएगी, बहुत ही सारे कीवर्ड्स, और उन सारे कीवर्ड्स में से 99% कीवर्ड्स ऐसे होंगे जिनका आपके बिजनेस से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है। ठीक है जी, जो भी कीवर्ड ब्रॉड मैच में google दिखाता है उनका मैक्सिमम कीवर्ड्स का आपके बिजनेस के साथ दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं होता। अगर आप अच्छे कैंपेन्स चलाना चाहते हो, अगर आप, अगर आपका बजट अमेजॉन फ्लिपकार्ट जैसा नहीं है, देन आपको ब्रॉड मैच कीवर्ड्स से दूर रहना है। आपको बिल्कुल इन कीवर्ड से दूर रहना है। आपको बिल्कुल ब्रॉड मैच कीवर्ड्स पे कभी भी ऐड नहीं चलानी, बिल्कुल भी ऐड नहीं चलानी ब्रॉड मैच कीवर्ड पे। ठीक है, आप समझ गए ब्रॉड मैच कीवर्ड क्या है। तो जो भी आपका कीवर्ड है उससे रिलेटेड किसी भी कीवर्ड पे google आपकी ऐड दिखा देगा। नॉट ओनली रिलेटेड बट बहुत ही दूर दूर तक भी वास्ता नहीं होगा तभी भी google आपकी ऐड दिखा देगा। तो आपको ब्रॉड मैच से दूर रहना है। दूसरा कीवर्ड टाइप क्या है? ब्रॉड मैच मॉडिफायर। ठीक है, और एक चीज आप ध्यान रखना हमेशा, कोई भी अगर आप मिस स्पेलिंग्स होती हैं तो google उस पे भी ऐड दिखाता है। फॉर एग्जाम्पल आपका कीवर्ड है डिजिटल मार्केटिंग, आपका कीवर्ड है डिजिटल मार्केटिंग, बट अगर कोई स्पेलिंग गलत लिख देता है, सपोज कोई लिख देता है डिजिटल मार मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग, तभी भी google आपकी ऐड दिखा देगा। ठीक है, तो ये तो रही ब्रॉड मैच की बात। ब्रॉड मैच आपको यूज करना है, बिल्कुल भी नहीं करना। अब आ गया दूसरा, और दूसरा क्या है? ब्रॉड मैच मॉडिफायर। क्या है जी? ब्रॉड मैच मॉडिफायर। ठीक है, अब ब्रॉड मैच लिखने का तरीका क्या है कि सपोज करो हमारा पहले कीवर्ड क्या था, आईआईटी कोचिंग। पहले हमने कैसे लिखा था, एज इट इज। इसका मतलब ये कौन सा कीवर्ड था, ब्रॉड मैच। अब सपोज करो कोचिंग के पहले मैं प्लस लगा देता हूं, तो ये कौन सा बन गया, ब्रॉड मैच मॉडिफायर। क्या बन गया जी ये, ब्रॉड मैच मॉडिफायर। अब बेसिकली मैं google को क्या बोल रहा हूं कि भैया google जो भी सर्चेस हों, ठीक है, जो भी कीवर्ड सर्च हो उसमें कोचिंग तो होना ही चाहिए, उसमें कोचिंग वर्ड तो होना ही चाहिए। प्लस इसके आगे भी प्लस लगा देते हैं। इसका मतलब मैं google से क्या कह रहा हूं कि भैया आईआईटी भी होना चाहिए और कोचिंग भी होना चाहिए, ये दोनों वर्ड होने जरूरी हैं। तो ब्रॉड मैच मॉडिफायर लिखने के लिए आप क्या करते हो, आप कीवर्ड के आगे प्लस का साइन लगा देते हो। ठीक है जी, जो भी आपका कीवर्ड है उसके आगे प्लस का साइन लगा देते हो। इसका मतलब आप google को कह रहे हो कि भैया ये वाला जो कीवर्ड है ये सर्च टर्म में होना ही होना चाहिए। ठीक है, अब यहां पे भी एक झोल है, वो झोल क्या है कि google आपकी जो एड है वो क्लोज वेरिएंट्स पे भी दिखा सकता है। किस पे दिखा सकता है? क्लोज वेरिएंट्स। जैसे मेरा, मैंने बनाया कोचिंग और इसके आगे मैंने प्लस लगा दिया, मतलब मैंने इसको बना दिया ब्रॉड मैच मॉडिफायर। ठीक है, अब मैं google से क्या कह रहा हूं कि भैया जो भी कीवर्ड सर्च करे उसमें कोचिंग तो होना ही चाहिए। और सपोज करो इसके आगे मैंने और जोड़ दिया आईआईटी और प्लस, मतलब मैं क्या कह रहा हूं, आईआईटी भी होना चाहिए और कोचिंग भी होना चाहिए। बट google क्या कर सकता है, google मेरी एड क्लोज वेरिएंट्स पे भी दिखा सकता है। अब ये क्लोज वेरिएंट्स का मतलब क्या होता है, क्लोज वेरिएंट्स का मतलब होता है मिस स्पेलिंग्स, मतलब यूजर ने कोई स्पेलिंग में गलती की है, या सिंगुलर या प्लूरल फॉर्म हो गया, या आपका सिनोनिम्स हो गए, एक्रोनिम्स हो गए, है ना, ऐसी चीजों पे भी google मेरी एड दिखा सकता है। प्लस ऐसे सर्चेस जिनका कीवर्ड तो अलग है बट मतलब सेम है, ठीक है, जैसे कोचिंग और ट्यूशन ऑलमोस्ट मतलब सेम है, तो इस पे भी मेरी एड दिखा सकता है। तो सपोज करो किसी ने सर्च मारा आईआईटी ट्यूशन, अब मैंने google को कहा था कि भैया आईआईटी भी होना चाहिए कोचिंग भी होना चाहिए, यहाँ पे आईआईटी तो है कोचिंग नहीं है, बट कोचिंग और ट्यूशन को ऑलमोस्ट सेम मतलब है, तो यहाँ पे भी google मेरी एड दिखा सकता है। ठीक है, तो ये क्या था आपका ब्रॉड मैच मॉडिफायर। मतलब अगर आपने ये लिख दिया इसका मतलब नहीं है कि google इसी पे ऐड दिखाएगा। ये जो क्लोज वेरिएंट्स google ने ऐड किया है ना, ये बहुत ही खतरनाक चीज है। अगेन मैं क्लोज वेरिएंट्स क्या होता है, तो क्लोज वेरिएंट्स का मतलब होता है मिस स्पेलिंग्स या सिंगुलर या प्लूरल फॉर्म में हो गया, या एब्रीवेशंस हो गए, आपके एक्रोनिम्स हो गए, सिनोनिम्स हो गए, पैराफ्रेजेस हो गए, या ऐसे वर्ड्स जिनकी मीनिंग सेम है, तो उस पे भी google आपकी एड दिखा देगा। अगेन ब्रॉड मैच मॉडिफायर भी मेरा फेवरेट नहीं है। और ब्रॉड मैच मॉडिफायर को लिखने के लिए हम क्या करते हैं, आगे लगा देते हैं प्लस साइन। ठीक है, अब अगला जो कीवर्ड टाइप है वो है फ्रेज मैच।
क्या है जी? Phrase match. Phrase match को कैसे लिखते हैं हम? तो फ्रेज मैच को हम लिखते हैं कोट्स के अंदर, ठीक है, हम लिखते हैं कोट्स के अंदर। फॉर एग्जांपल मैंने लिखा आईआईटी कोचिंग, तो अब मैं google को क्या कह रहा हूं बताओ? मैं google को कह रहा हूं भैया जो भी कीवर्ड सर्चेस हो उसमें आईआईटी कोचिंग एक साथ होना चाहिए। ब्रॉड मैच मॉडिफायर में क्या था कि ये दोनों होने चाहिए, किस ऑर्डर में होने चाहिए ये जरूरी नहीं है। पहले कोचिंग हो सकता है, फिर आईआईटी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, order does not matter. Phrase match में कह रहा हूं कि भैया ये दोनों एज अ फ्रेज होनी चाहिए, एक साथ होनी चाहिए। इसको हम कहां लिखते हैं? कोट्स में। मतलब इसके आगे भी कुछ हो सकता है, इसके पहले भी कुछ हो सकता है और इसके बाद में भी कुछ हो सकता है, बट आईआईटी कोचिंग तो होना ही चाहिए एज अ फ्रेज एक साथ। बट अब यहां दिक्कत क्या आ गई? वही जो हमेशा की दिक्कत है, and that is close variations. अब अगर google चाहे तो आईआईटी कोचिंग का जो क्लोज वेरिएशंस हैं उस पे भी मेरी ऐड दिखा सकता है। जैसे क्लोज वेरिएशंस क्या हो गया अभी बताई थी मैंने, मिस स्पेलिंग्स हो गई, आपका वर्ड्स विद सिमिलर मीनिंग्स हो गया, तो उस पे भी google मेरी ऐड दिखा देगा। तो ये बड़ी दिक्कत है। और इसको कैसे लिखते हो? कोट्स के अंदर। अब लास्ट क्या है हमारा? एग्जैक्ट मैच। देखो google बहुत ही खिलाड़ी आदमी है, एडवर्टाइजर्स के सारे पैसे खाने के चक्कर में रहता है google हमेशा। एग्जैक्ट मैच का मतलब क्या होता है? अगर आप, आपसे मैं बोलूं एग्जैक्ट मैच, तो इसका मतलब होगा जो चीज एग्जैक्टली मैच होती हो। मतलब अगर मैं कह रहा हूं क्रिकेट या अगर मैं कह रहा हूं आईआईटी कोचिंग, तो सामने वाले बंदे को भी क्या सर्च मारना चाहिए? आईआईटी कोचिंग, तो मेरी ऐड दिखनी चाहिए, राइट। अब सपोज करो मेरा कीवर्ड है डिजिटल मार्केटिंग, तो सामने वाला बंदा क्या सर्च करे? डिजिटल मार्केटिंग, है ना। सामने वाला बंदा भी क्या सर्च करे? डिजिटल मार्केटिंग, तब मेरी ऐड दिखनी चाहिए। मतलब तो यही है। बट अब एग्जैक्ट मैच को लिखते कैसे हैं? तो ब्रैकेट्स के अंदर, ठीक है। तो अगर मैं ब्रैकेट्स के अंदर लिखूं डिजिटल मार्केटिंग, तो इसका मतलब है एग्जैक्ट मैच। मतलब मैं google से क्या कह रहा हूं कि भैया अगर कोई डिजिटल मार्केटिंग सर्च करे तो ही मेरी ऐड दिखाना, नहीं तो मत दिखाना। बट अगेन फिर आपको पता है google इज google, तो google ने यहां पे भी क्या कर दिया? क्लोज वेरिएंट्स। क्लोज वेरिएंट्स बहुत ही ज्यादा खतरनाक चीज है। अगेन google ने यहां भी डाल दिया क्लोज वेरिएंट्स, कि ऐसे वर्ड्स जिनकी सेम मीनिंग होगी चाहे स्पेलिंग मिस्टेक्स हों, तो वहाँ भी आपकी एड मैं दिखा सकता हूँ। क्लोज वेरिएंट्स पे अगेन google आपकी एड दिखा सकता है एग्जैक्ट मैच के भी अंदर। तो अब सवाल है कि फिर हम इससे बचे कैसे, हम कैसे ये इंश्योर कर सकते हैं कि हमारी एड वहीं आए जहाँ हम चाहते हैं। तो ये करने का भी एक तरीका है जो मैं आपको आगे के लेसन्स में समझाऊँगा। तो अभी ये लेसन अगर मैं सम अप करूँ तो आज के लेसन में हमने क्या बात की है, about keyword match types. Keyword match type चार टाइप की होती हैं। Number one broad match, number two broad match modifier, number three phrase match, number four exact match. Broad match को हम कैसे लिखते हैं, as it is, but broad match जब लिखोगे तो होगा क्या, आपकी ads google जो भी आपका कीवर्ड है उससे रिलेटेड किसी भी चीज पे उठा के आपकी एड दिखा देगा। देन दूसरी चीज थी broad match modifier. Broad match modifier लिखने के लिए हम क्या करते हैं, हम कीवर्ड के आगे प्लस साइन लगाते हैं। बट अगेन होगा क्या कि google यहाँ पे भी आपकी एड जो आपने लिखा है प्लस उससे रिलेटेड जो वेरिएशंस हैं उस पे दिखा देगा। तीसरी चीज थी हमारा फ्रेज मैच, इसको हम लिखते हैं कोट्स के अंदर। इसमें हम google से कह रहे हैं कि भैया जो हमारा फ्रेज है ये एज इट इज आना चाहिए। ब्रॉड मैच में क्या था कि जो हमारे वर्ड्स हैं वो आगे पीछे किसी भी ऑर्डर में आ सकते हैं। फ्रेज मैच में मैं कह रहा हूं कि ये एज इट इज आने चाहिए, एक साथ आने चाहिए, इनके आगे पीछे कुछ भी हो मुझे प्रॉब्लम नहीं है, बट ये दोनों वर्ड्स तो मेरे पक्का वहाँ पे एक साथ होने ही चाहिए। जैसे हमने यहाँ पे सीखा भी था कि अगर मैं ये है आईआईटी कोचिंग तो ये एक साथ होना चाहिए, इसके पहले भी कुछ हो सकता है बाद में भी कुछ हो सकता है, उससे प्रॉब्लम नहीं है। बट क्लोज वेरिएंट्स में यहाँ भी आपकी ऐड आ सकती है। देन बात आई एग्जैक्ट मैच की कि भैया ये एक साथ दिखाओ, इसको हम लिखते हैं स्क्वायर ब्रैकेट्स में, बट यहाँ भी दिक्कत क्या है कि google आपकी एड इनसे रिलेटेड क्लोज वेरिएंट्स पे दिखा देगा। तो अब प्रैक्टिकली अगर आप देखो तो सारी ads ही ब्रॉड मैच चल रही हैं एक तरीके से, है ना। आपकी ads किसी भी क्लोज वेरिएंट्स पे उठा के google दिखा रहा है, तो ऑलमोस्ट सभी चीज आपकी ब्रॉड मैच में google दिखा रहा है, ठीक है। बट इससे उबरने के लिए भी एक सोल्यूशन है जो google ने आ, हमें दे रखा है। तो कल के लेसन में हम वो सोल्यूशन देखेंगे कि वो सोल्यूशन आप आ, कैसे यूज कर सकते हो। देन हम कीवर्ड को यूज करना सीखेंगे कि एड ग्रुप में कीवर्ड्स को हम यूज कैसे करते हैं, ठीक है जी। So that's it from today's lesson. Thank you so much.